सभी को नमस्कार, मैं डॉक्टर कैलाश एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने channel Ncert eTeaching and comics reviews में। आज मैं लेकर के आया हूं AKHIRI RAKSHAK SERIES का एक DETAILED REVIEW, जो कि एट पार्ट की SERIES है। एट पार्ट्स आपको दिख रहे होंगे और ये 2015 से लेकर के 2019 तक पब्लिश हुआ था। I am sorry, 2018 तक पब्लिश हुआ था। तो तीन चार साल में ये SERIES पूरी हुई और ये इस SERIES का reprint RAJ COMICS by SANJAY GUPTA ji की तरफ से हमको देखने को मिला है। ये देखिए, और SANJAY GUPTA ji की जो रिप्रिंट्स आई हैं इस साल, उनकी एक विशेषता रही है कि वो पॉली बैग में पैक होकर के आई हैं और उस पर हमको कुछ फ्री नोवेल्टीज़ भी मिली हैं। इस वीडियो को बनाने का मेरा उद्देश्य रहा है RAJ COMICS by SANJAY GUPTA ji की तरफ से होने वाली अनाउंसमेंट जो एक दो दिन पहले ही आई है, आखिरी श्रृंखला यानी कि आखिरी SERIES, और इसके अलावा राजनगर रक्षक श्रृंखला, इन दोनों का कंबाइंड कलेक्टर एडिशन निकाला गया है। राजनगर रक्षक का प्राइस रखा गया है बारह सौ सोलह रुपये और वहीं इसका इस SERIES का जो कि AKHIRI RAKSHAK SERIES है इसका प्राइस रखा गया है ग्यारह सौ सत्रह रुपये। कारण मैंने बताया था आपको पिछले वीडियो में भी कि इनकी जो संख्या निकाली गई है संग्राहक संस्करणों की, उस संख्या के आधार पर इनका प्राइस रखा गया है। AKHIRI RAKSHAK का जो कंबाइंड कलेक्टर एडिशन है SERIES का, एट पार्ट SERIES जो है, उसकी संख्या है सत्रह, RAJ COMICS by SANJAY GUPTA ji की तरफ से, इसीलिए इसकी जो प्राइस रखी गई है वो है ग्यारह सौ सत्रह रुपये। तो सबसे पहला भाग हमारे हाथ में आता है AKHIRI RAKSHAK, और काफ़ी मनमोहक इसमें ये आर्ट है हमारे सामने। ये DHEERAJ VERMA जी का आर्ट है। इसमें शुरुआत की चार Comics जो आपको दिख रही हैं, AKHIRI RAKSHAK, परकालों की धरती, ब्रह्मांड योद्धा और विश्व रक्षक। इसमें धीरज कुमार वर्मा जी का आर्टवर्क है। धीरज कुमार वर्मा जी RAJ COMICS के एक बेहतरीन आर्टिस्ट थे। सन दो हज़ार इक्कीस में ही वे हमको अलविदा कह गए हैं, और लेकिन उनका आर्ट काफ़ी काफ़ी समय से देखा है हम लोगों ने बचपन से ही RAJ COMICS में। और पोस्टर्स और stickers, magnet stickers, stamp cards, इस तरह की नोवेल्टीज़ काफ़ी बनाई हैं DHEERAJ VERMA जी ने। सभी तरह के सुपर हीरोज़ को बनाया है उन्होंने, और विशेष रूप से BHERIYA को वो बनाते थे। ये वो करेक्टर है, देखिए BHERIYA RAJ COMICS का, जिसको DHEERAJ VERMA जी काफ़ी एक्सक्लूसिवली बनाते थे। SHAKTI जो एक और इसमें करेक्टर है, फीमेल करेक्टर है RAJ COMICS का, उसे भी काफ़ी बनाया DHEERAJ VERMA जी ने। पर ये जो SERIES है इसकी शुरुआत के चार पार्ट DHEERAJ VERMA जी ने बनाए हैं और इनके कवर्स वो काफ़ी आकर्षक हैं। और ये काफ़ी पतली Comics हैं। और RAJ COMICS में परंपरा रही थी सन दो हज़ार बीस तक, जब तक RAJ COMICS एक था। यहाँ पर लिखा आता था RAJ COMICS, अगर बत्तीस पेज की Comics है तो।
बत्तीस से ज़्यादा पेज होने पे ज़्यादातर चौंसठ ही हुआ करते थे, तो वहाँ पर लिखा आता था RAJ Comics विशेषांक। उसके अलावा कई बार छियानवे यानी कि नाइन्टी सिक्स पेजेस होते थे तो भी RAJ Comics विशेषांक लिखा होता था, और एक सौ अट्ठाईस पेज होने पर भी वही लिखा होता था। तो आ, मतलब बत्तीस पेज से ज़्यादा होने पर विशेषांक लिखा होता था। और जब से मैंने पढ़ना शुरू किया नाइनटीन नाइन्टी सिक्स से, बहुत कम हमको ऐसे Comics देखने को मिलते हैं। Nagraj और Super Commando Dhruv के Comics मैं काफ़ी पढ़ता था, तो उनके तो मैंने Comics कभी ऐसे देखे नहीं। जब मैंने जब पढ़ना शुरू करा तो ऐसे Comics कभी नहीं आते थे। वो वो पहले एटीज़, एटी सेवन, एटी एट उस समय में आते थे Nagraj और Super Commando Dhruv के जनरल Comics जिनको बोलते हैं। लेकिन PARMANU, TIRANGA, BHERIYA, इन सब के Comics मैंने देखे हैं काफ़ी। मतलब आठ रुपये की प्राइस में भी देखे हैं और दस रुपये की प्राइस सन दो हज़ार में हो गई थी, वो प्राइस में भी मैंने देखे हैं। तो हाँ, मैंने काफ़ी देखे हैं, पर वो फिर वो दौर चला गया। उसके बाद एक समय आया सन दो हज़ार तीन चार का, तो उसके बाद तो Comics निकलने बंद हो गए, मतलब विशांक ही निकलते थे जो भी निकलते थे। तो दो हज़ार पंद्रह में जब मैंने देखा इन Comics को, तो वो ना पतला सा एक Comics है, वो फील I और फिर से इतना सुंदर आकर्षक कवर बनाया हुआ, देखिए जैसे कि कोई नोवेल्टी हो, स्टिकर हो। और मेरे पास इस SERIES के पहले दो पार्ट थे रिप्रिंट होने से पहले SANJAY GUPTA जी की तरफ से, विश्व रक्षक और ये आखिरी रक्षक। और जो Nagraj के तीन रूप हैं, विश्व रक्षक, आतंकहर्ता Nagraj, नरक नाशक Nagraj, और भी काफ़ी Nagraj माने जाते हैं। तो उसमें मैं विश्व रक्षक के रेफरेंस के लिए इस Comics का बड़ा यूज़ करता था, पर वो ये नहीं था, मतलब वो SANJAY GUPTA जी वाला रिप्रिंट नहीं था, वो एक ओरिजिनल विश्व रक्षक Comics था। आप अगर पुराने वीडियो फॉलो किए होंगे, ये मैंने काफ़ी दिखाया था। DHEERaj VERMA जी का आर्ट है इसमें। तो चारों ही कवर बहुत ही संग्रहणीय है। ये कवर आर्ट की वजह से मैंने परचेज़ की है। SERIES मैंने अभी पढ़ी है, आज ही पढ़ी मैंने SERIES बड़ी मुश्किल से, क्योंकि जैसे ही मैंने राजनगर रक्षक SERIES का रिव्यू दिया था तो कुछ व्यूअर की डिमांड थी कि मैं इस SERIES का भी रिव्यू लेकर के आऊँ, क्योंकि ये बिल्कुल उचित उचित समय होगा। अभी ही प्री ऑर्डर लगा है तो काफ़ी लोगों के मन में काफ़ी जिज्ञासाएँ होती हैं, तो क्लियरली उनको आर्ट का पता लग जाए, स्टोरी का पता लग जाए और थोड़ा सा कितने पार्ट्स है, कैसा है, तो उनको एक आइडिया लग जाता है, फिर वो अपना डिसीजन उस अकॉर्डिंगली ले सकते हैं। तो पहले पार्ट से बात करता हूँ। पहले पार्ट से जो फोर पार्ट है उनके काफ़ी रिवील हो जाएगा। तो हर एक पार्ट में कुछ मुख्य पात्रों को लिया गया है, जैसे कि PARMANU और Dhruv आपको इसमें दिखेंगे। नेक्स्ट पार्ट में BHERIYA और SHAKTI दिखेंगे, फिर आपको INSPECTOR STEEL और DOGA, और उसके बाद में Nagraj ये आएंगे। तो शुरुआत इसकी कैसे होती है, देखिए ये किसी अनजान जगह पर Super Commando Dhruv और PARMANU अपने आप को पाते हैं। उनकी कुछ मेमोरी लॉस भी हो गई है, तो वो यहाँ पर कैसे आए दोनों को ही नहीं पता। और वो देख रहे हैं कि वहाँ पे जीवन का कोई निशान नहीं होता, देखिए, और वो फ़ोन, चश्मा, ऐसी ऐसी चीज़ें पड़ी होती हैं। आपने अगर एवेंजर्स मूवी देखी हो, एवेंजर्स जो आई थी इन्फिनिटी वॉर और फिर एंड गेम, ये दो मूवीज़ आई थी एटीन नाइनटीन में। हालांकि ये SERIES टू थाउजेंड फिफ्टीन की है। उस समय अगर हम एवेंजर की बात करें तो एज ऑफ अल्ट्रॉन मूवी आई थी टू थाउजेंड ट्वेल्व में पहली मूवी आई थी एवेंजर की। लेकिन इसमें आपको फील आएगा एंड गेम वाला, जिसमें कि वो एक थानोस का जो इन्फिनिटी गाउंटलेट होता है उसकी वजह से वो ऐसे करते आधी दुनिया ख़त्म कर देता है। उस तरीके का सीन आपको इसमें याद आएगा, लेकिन बिल्कुल हल्का सा रेफरेंस है, मतलब बहुत अच्छे से कहानी बनी गई है। और क्योंकि हमने ऐसी मूवीज़ देख रखी है तो हम थोड़ा सा उसको डाइजेस्ट कर पाते हैं इस स्टोरी को, क्योंकि आज से अगर बीस साल पहले ये स्टोरी आई होती तो थोड़ी सी इसको डाइजेस्ट करने में मुश्किल होता है। और धीरज कुमार वर्मा जी का ज़बरदस्त आर्ट है इसमें, और बहुत ही पतली Comics है तो ईजीली खुल भी आती है। बत्तीस से इसमें कम पेज है, हालांकि मैंने बत्तीस पेज का रेफरेंस लिया था, शायद चौबीस पच्चीस पेज की स्टोरी है इसमें, चौबीस पेज है, पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस बत्तीस, अच्छा ठीक है, पेज बत्तीस ही हैं, लेकिन ऐड काफ़ी हैं। देखिए आप, ये मैं पढ़ते समय जब मैंने इसकी ओरिजिनल सेट डिटेल्स देखी तो मैंने देखा यार उस समय क्या एपिक SERIES आ रही थी। एक जहाँ पे तो AKHIRI RAKSHAK SERIES शुरू हो रही थी, और उसके अगर हम ऐड देखते हैं एक एक करके, महानागायण का अनाउंसमेंट हो चुका था, हालांकि वो अभी तक आई नहीं। क्षतिपूर्ति एक नई श्रृंखला शुरू हुई थी, नाग ग्रंथ का ऐड आया था वो अब जाके शुरू हुई है। और इसमें विषपुत्रों का आगमन, ये सर्वनायक विस्तार का द्वितीय पार्ट था। एक और ऐड है बाकीलाल का, वो कोई SERIES नहीं है। DOGA बेकाबू, ये DOGA उन्मूलन श्रृंखला का एक पार्ट था। हाइबरनेशन जो कि राजनगर रक्षक का सेकंड पार्ट था। और इसके अलावा सर्वसंधि सर्वनायक जो है Comics जो थी उसका सिक्स्थ पार्ट था। No man's land third part of Balcharit series. तो ये कितने सारे SERIES के इसमें ऐड है। और परकालों की धरती AKHIRI RAKSHAK SERIES का ऐड। तो ये दो हज़ार पंद्रह में एक अलग ही रिबूट मिल रहा था RAJ Comics को, बहुत अच्छी प्रिंटिंग क्वालिटी, बहुत अच्छे कलर्स, और फिर से वो आर्टिस्ट लौट के आ रहे थे, चाहे वो धीरज कुमार वर्मा जी हों, मनोज जी का आर्ट भी मिला था एक दो Comics में हमको DOGA तेरे कारण में, हालांकि दो हज़ार सात की बात हो गई, वो भी काफ़ी पुरानी बात हो गई थी, तो काफ़ी अच्छा था उस समय। और जो SERIES थी, भगवान का शुक्र मैं अभी ये देख रहा हूँ कि उस समय जो हो गई हो गई, मतलब आखिरी SERIES कंप्लीट हो गई, thank God. Eight part की SERIES थी, ये देखिए सेकंड पार्ट उसका। उसके बाद में नो मैंस लैंड यानी कि बालचरित SERIES भी कंप्लीट हो गई सिक्स पार्ट की, उसका भी कलेक्टर एडिशन हाल ही में आया है, दो हज़ार रुपये प्राइस प्री ऑर्डर में लगा था, अभी लेटेस्ट उनका बाईस सौ रुपये प्राइस निकल करके आया है। ये अनफॉर्चुनेटली तेरह पार्ट इसके अनाउंस हुए थे, बारह शायद आ चुके हैं, अभी तक ये कंप्लीट नहीं हो पाई थी अनफॉर्चुनेटली, काश ये भी जल्दी ख़त्म हो गई होती। ये कंप्लीट हो गई थी सिक्स पार्ट में, अभी मैंने अभी रिव्यू किया है। ये फिनिश हो गई थी DOGA बेकाबू वाली, DOGA हनुमान श्रृंखला, और ये रह गई, इसके भी तीन चार पार्ट आए रह गई। क्षतिपूर्ति के भी तीन पार्ट आए रह गई। नाग ग्रंथ डब्बा बंद हो गई थी, लेकिन जैसे ही सन दो हज़ार इक्कीस में RAJ Comics बाय SANJAY GUPTA जी और मनोज गुप्ता जी का जो विभाजन हुआ है RAJ Comics का, उन्होंने SANJAY GUPTA जी ने शुरू किए फिर से आदि पर्व पहला Comics आ चुका है, आप रिव्यू देख सकते हैं। और महानागायण शुरू नहीं हो पाई। तो जब RAJ Comics का बंटवारा हुआ तो जो कॉन्फ्लिक्ट्स हुए, कुछ लीगल इश्यूज़ थे, उनकी वजह से सारे ऑनगोइंग प्रोजेक्ट वहीं के वहीं रुक गए। तो महानागायण के भी मुझे पता है एक दो पार्ट बन चुके हैं, लेकिन कुछ उसका रिलीज़ का क्लियर नहीं हुआ है।
और पर मैं काफ़ी खुश भी था, मैंने कहा इतनी सारी SERIES फैली हुई थी, thank God काफ़ी SERIES कंप्लीट हो गई हैं और वो हमारे हाथ में फ़िलहाल। चाहे आप आखिरी रक्षक SERIES का कलेक्टर एडिशन की बात करें, राजनगर रक्षक के कलेक्टर एडिशन की बात करें, बाल चरित्र की बात करें, इवन DOGA उन्मूलन का भी I hope कुछ नया निकलने वाला होगा, उसकी पेपर बैग भी है, रिव्यू आप देख सकते हैं। तो आगे चलते हैं इसके, तो इसमें DHEERAJ VERMA जी का आर्ट वर्क है, फोकस और क्लियर कर देता हूँ थोड़ा। DHEERAJ VERMA जी का आर्ट वर्क और कलरिंग इसकी बहुत बहुत अच्छी। इस 2015 के समय की जितनी भी SERIES है, राजनगर रक्षक भी मैंने देखी है अभी, और ये बहुत बढ़िया कलरिंग, ज़बरदस्त कलरिंग, अच्छे इफेक्ट्स हैं काफ़ी, ओरिजिनल सेट डिटेल्स हैं। और RAJ Comics पर SANJAY GUPTA जी के रिप्रिंट में आपको बिल्कुल भी शिकायत नहीं मिलेगी ये, क्योंकि आखिरी रक्षक और विश्व रक्षक मेरे हाथ में थी, आप पुरानी वीडियो चेकआउट कर सकते हैं, बिल्कुल भी क्वालिटी में डिफरेंस नहीं है, आपको लगेगा ही नहीं कि दूसरी वैसी की वैसी लग रही है, बिल्कुल बस खाली लोगो चेंज हो गया यहाँ पे, SANJAY GUPTA जी का लोगो आ गया है, बिल्कुल वैसा ही प्रिंट किया गया है, बहुत अच्छी पेपर क्वालिटी के साथ में निकला है ये। और प्राइस की अगर मैं बात करूँ तो इसमें क्या प्राइस प्रिंटेड नहीं है, मैंने पहले में ही कुछ अनुमान लगाया था, फिर मुझे एक व्यूअर ने लिख के भेजा था कितने की, राजनगर रक्षक एट, एट फिफ्टी फाइव की SERIES थी और वो बारह सौ सोलह रुपये में उसका कलेक्टेड एडिशन आ रहा था। तो इसका अगर हम अनुमान लगा लेते हैं अभी बत्तीस बत्तीस पेज के पाँच Comics हैं, अस्सी अस्सी रुपये इनका प्राइस होगा, तो आठ पंजे चालीस, चार सौ रुपये ये हो गए। फिर ये चौंसठ चौंसठ रुपये के हैं। अभी जो आ रहा है जो SANJAY GUPTA जी का वो एक सौ चालीस के हिसाब से है, तो एक सौ चालीस, एक सौ चालीस हो गए दो सौ अस्सी, तो चार सौ और दो सौ अस्सी, छः सौ अस्सी, और ये अस्सी पेज का है। इसका प्राइस कैसे पता लगाऊँ, ये अस्सी पेज का है तो इसका प्राइस होगा आ, क्या बताऊँ, वन फिफ्टी के आसपास होगा, वन फिफ्टी के आसपास कुछ। तो कहाँ तक पहुँच गए थे हम, चार सौ और छः सौ अस्सी, छः सौ अस्सी में, छः सौ अस्सी में क्या करूँ, इसके एक बार एक सौ बीस जोड़ देता हूँ तो हो जाएंगे आठ सौ रुपये। तो आठ सौ से थोड़ा कुछ ऊपर होगा ये, आठ सौ के करीब इसका प्राइस होगा। जो भी व्यूअर को एकदम करेक्ट प्राइस, एग्जैक्ट प्राइस पता है वो कमेंट में बता सकते हैं मुझे, पहले भी कि व्यूअर बता चुके हैं राजनगर रक्षक के मामले में। तो ऐसा कुछ प्राइस है एट हंड्रेड के आसपास। और इसका जो कलेक्टर एडिशन आ रहा है वो आ रहा है ग्यारह सौ सत्रह रुपये का। हाँ आठ सौ होगा क्योंकि आठ सौ पचपन राजनगर रक्षक का था, उसका बारह सौ सोलह रुपये का आ रहा है, तो सौ रुपये का डिफरेंस है, ठीक है। तो इसका देखिए आठ सौ, आठ सौ रुपये का आया था ये, ऐसा मान लेते हैं एक बार, और ग्यारह सौ सत्रह रुपये छोड़ते हैं फिलहाल, ग्यारह सौ का पड़ेगा तो तीन सौ रुपये का डिफरेंस है। उसमें आपको हार्ड बाउंड मिल जाता है, कुछ नोवेल्टीज़ मिल जाती हैं, तो देख सकते हैं। I think दोनों ही चीज़ें अवेलेबल हैं अलग अलग वेबसाइट्स पे। सेकंड पार्ट की बात करते हैं, परकालों की धरती। और हाँ, इन चार Comics में एक और खासियत है, ये वही समय चल रहा था जब कवर आर्ट और ऐड एक जैसे हो गए थे, अदरवाइज़ हमको ऐड अलग मिलता है किसी भी Comics का, कवर आर्ट अलग। तो इसमें अगर आप परकालों की धरती का ऐड देखोगे, जो कि सेकंड पार्ट है इस SERIES का, बाय the way ये रहा, वो सेम ही मिलेगा कवर आर्ट, देख लीजिए, मैं अभी पॉली बैग में निकाल के दिखाऊंगा आपको, सेम है। आगे चलते हैं, परकालों की धरती की बात करते हैं। तो परकालों की धरती में फिर वही है कि दो अलग अलग इवेंट हो रहे थे, एक जगह पे PARMANU और Dhruv कुछ स्थिति से जूझ रहे थे, और दूसरी तरफ BHERIYA और शक्ति, और ये BHERIYA वही पुराना वाला BHERIYA है, KOBI और BHERIYA के अलग होने से पहले वाला BHERIYA. सेम ऐसा ही BHERIYA अनुपम जी के चित्रांकन में देखना हो तो पीछे देख लीजिए, ये देख लीजिए महानागायण में दिखा रखा है, तो बड़ा मज़ा आता है, दोनों में पोज लगभग जैसा है। खैर तो चलते हैं आगे। ओरिजिनल से डिटेल्स हैं इसमें, पर पीछे कहीं होंगी, नहीं दिखी, कोई बात नहीं। तो यहाँ पर तो इसे डिटेल है नहीं। पूर्व सार दिया हुआ है, चित्रांकन DHEERAJ VERMA जी का है देखिए, और बहुत अच्छे से चित्रांकन किया गया है। देखिए उनका एक आइकॉनिक चित्रांकन होता है और कलर स्कीम बहुत अच्छी है। आपको इसको देख करके है ना अवतार मूवी जो थी उसकी याद आ जाएगी। देखिए बहुत ही अच्छी कलरिंग है, बहुत मतलब पैसा वसूल SERIES है वैसे ये। और अस्सी की तो अभी हुई है, पहले से चालीस चालीस रुपये में दो हज़ार उन्नीस बीस तक खूब अवेलेबल थी। तो DHEERAJ VERMA जी जो फेस बनाते हैं आप पता ही होगा, जो पुराने रीडर्स हैं, वैसा पूरा आर्ट मिलेगा आपको। Dhruv और PARMANU भी हैं इसमें, और जैसे एंड होने वाली है वहाँ पे INSPECTOR STEEL और DOGA भी दिखने शुरू हो गए। ये सीन इनसाइड आर्ट है और इसी का कवर आर्ट वहाँ दिख रहा होगा आपको ब्रह्मांड योद्धा में, वो देखेंगे अभी ऐड आ जाएगा सेम। तो DOGA और STEEL का आगमन भी हो चुका है, ये देखिए ब्रह्मांड योद्धा का ऐड। और इसमें और कौन कौन से ऐड हैं, नोमेंस लैंड का ऐड है, थर्ड पार्ट बालचरित्र का, DOGA न्याय नेक्स्ट पार्ट है उसका, मौत का बाजीगर ये क्षतिपूर्ति का सेकंड पार्ट था, बहुत शानदार कवर था इसका बाय the way. नाग ग्रंथ का ऐड दिया हुआ है, शक्ति रूपा श्रृंखला डब्बा बंद शुरू नहीं हुई, बहुत दुख है इसका, बहुत बड़ा दुख है भाई। नेक्स्ट पे चलते तो बड़ी ये पहली पार्ट में टाइम लगा था, बाकी चार पार्ट में सेम ही फ्लेवर मिलेगा, जो ऐड वैसा ही कवर आर्ट, DHEERAJ VERMA जी का आर्ट वर्क है ज़बरदस्त, महानागायण का पीछे ऐड है जो कि ऑन गोइंग प्रोजेक्ट था उस वक्त। SERIES है आखिरी है ना, the lone lost survivor ऐसा कुछ है। तो चलते हैं आगे, देखते हैं इसमें और क्या होता है। तो धीरे धीरे इसमें शुरू के चार जो पार्ट मैं बता रहा हूँ DHEERAJ VERMA जी के हैं या बत्तीस बत्तीस पेज के, देखिए गगन और विनाश दूत भी इसमें है, तो पुराने सारे कैरेक्टर भी इसमें लाए गए थे। ये इस समय सर्वनायक सर्वनायक विस्तार वगैरह चल रही थी, तो ऐसा लग रहा था सभी Comics में सभी कैरेक्टर्स आ रहे हैं, तो खिचड़ी सी पकड़ी थी उस समय। भगवान शुक्र कि ये रहा, ये फैलने से पहले सिमट गया मामला। तो खैर इसमें सारे ही के सारे ही सुपर हीरोज़ हैं, जैसे कि मैंने पहले कहा कि आपको एवेंजर की याद आ जाएगी, और वो सारे एक जगह यूनाइट होते हैं, अलग अलग जगह अपने आप को पाते हैं, फिर एक जगह यूनाइट हो जाते हैं। VISHWARAKSHAK एड बहुत शानदार है, कवर जैसा ही। फोर्थ पार्ट पे आते हैं, तो चार पार्ट में तो आपको खाली टेस्ट मिलेगा इसका शुरुआत के में। हालांकि दिखने में आपको लग रहा होगा कि यार चार पार्ट मतलब हाफ SERIES, बट ऐसा है नहीं, क्योंकि शुरुआत के चार पार्ट हैं बत्तीस बत्तीस पेज के विद DHEERAJ VERMA सर के आर्टवर्क के साथ में। पांचों पार्ट भी बत्तीस पेज का ही है, बट वहाँ पर चित्रांकन हेमंत कुमार जी का है और इंकिंग जो है JAGDISH कुमार जी की है। ये चित्रांकन काफ़ी देखने को मिला था हमें सर्वनायक, सर्वनायक विस्तार, क्षतिपूर्ति, यानी कि जो लास्ट जो SERIES चल रही थी दो हज़ार बीस में RAJ Comics की हेमंत कुमार जी का ये आर्ट देखने को मिलता था। और अब भी जो ऑनगोइंग SERIES है सन दो हज़ार इक्कीस में RAJ COMICS बाय SANJAY GUPTA जी का नाग ग्रंथ का ऐड इसमें कहीं होगा ही।
हर एक पार्ट में था तो इसमें भी होगा कहीं ना कहीं। तो नागग्रंथ खैर उसमें इनके ही आर्टवर्क है। तो इसमें शुरू के फोर पार्ट में DHEERAJ VERMA जी का आर्टवर्क है। फिफ्थ पार्ट भी बत्तीस पेज का ही है, उसमें हेमंत कुमार जी का चित्रांकन है और बाकी की जो तीन है उसमें सुशांत पंडा जी का चित्रांकन है, काफ़ी अच्छा चित्रांकन है। चित्रांकन तीनों का ही ज़बरदस्त है, अलग अलग फ्लेवर देखने को मिलता है, लेकिन कंसिस्टेंसी में थोड़ा सा वो हो जाता है। मतलब शुरुआत के चार पार्ट में काफ़ी आपको कंसिस्टेंसी मिलेगी आर्टवर्क में, क्योंकि ऑफकोर्स DHEERAJ VERMA जी जो एक लेजेंड हैं चित्रकार, और उनके चित्रांकन में एक अलग ही टेस्ट होता है, चाहे Nagraj बनाए, Super Commando Dhruv PARMANU. ये देखिए, ये सीन देखिए आप, हाफ Nagraj हाफ PARMANU बना रखा है, साफ पता लग रखा है एक ही सीन है। देखिए जो लाइन वगैरह सब कुछ सेम है, लेकिन अगले ही नीचे में देखिए दोनों के चेहरे अलग हो जाते हैं, ठीक है। पर मज़ा आया इसको देखने में बहुत, इसका आर्ट काफ़ी अच्छा है, मज़ा आएगा आपको। कलरिंग वगैरह ज़बरदस्त शानदार कलरिंग है। तो फोर पार्ट ये है। फिफ्थ पार्ट में पार्ट में एक डिफरेंस जो है आ गया है, वो है अदृश्य षड्यंत्र में बत्तीस पेज की ही है ये। और है ना बत्तीस बत्तीस पेज की श्रृंखला होती है, बड़ा मज़ा आता है, पर क्या फिर लास्ट में संभालना मुश्किल हो जाता है इतनी सारी SERIES को। तो वो कोई दुख नहीं है कि आर्ट वर्क चेंज हुआ है कि बत्तीस पेज से हम चौंसठ पे पहुँचे, और last part by the way अस्सी पेज का है, ये चौंसठ चौंसठ पेज के हैं, तो उसका दुख नहीं है, पूरी हो गई, ये अच्छी बात है, वरना अभी तक लटक जाती है ये SERIES. हेमंत कुमार जी का एक आइकॉनिक चित्रांकन है, ये Nagraj को अलग ही बनाते हैं वो। और इसमें जो है इंकिंग VINOD KUMAR जी के होने से एक बेनिफिट मिल जाता है कि Nagraj और Super Commando Dhruv को वो फ्लेवर दे देते हैं कई बार Anupam Sinha जी वाला, क्योंकि Anupam Sinha जी के जो आर्टवर्क पे विनोद जी की इंकिंग कई बार देखी। और जाना पहचाना हमारा सी थ्रू, जहाँ पर भी कणों की ऊर्जा की इच्छाधारी शक्ति की बात हो और सी थ्रू ना आए ऐसा नहीं हो सकता। बहुत इंटरेस्टिंग करेक्टर है और मैं काफ़ी, मेरे को अच्छा लगता है ये इच्छाधारी Comics. Nagraj की सबसे पहली परचेज की हुई Comics में से एक है मेरी, सॉरी मतलब पढ़ी हुई मैं से परचेज नहीं की थी, फ्रेंड से ली थी वो। तो बड़ी जल्दी ख़त्म हो जाती है ये SERIES. रीज़न ये है कि एक तो बत्तीस पेज की है, कहानी चौबीस पेज की मिलती है, ऐड काफ़ी मिलते हैं इसमें। सिक्स्थ पार्ट हमारे हाथ में आता है ब्रह्मांड विखंडन। ब्रह्मांड विखंडन अच्छा है, आर्ट है। हेमंत चित कवर आर्ट हेमंत कुमार जी का ही है, सिर्फ एक ही जो कॉमिक बुक है इसमें हेमंत जी का आर्ट है, पर इस कवर में हेमंत जी का आर्ट है। और ईश्वर आर्ट ये हेमंत जी का पेंसिलिंग है, ईश्वर आर्ट मतलब ये जो अपने JAGDISH जी हैं उनकी इंकिंग है, पर अंदर सुशांत पंडा जी का, ओके ओके बाकी दो में तो सुशांत पंडा जी का ही चित्रांकन है, पर इसमें सुशांत पंडा जी का कला निर्देशन है और तादम ग्यादू का चित्रांकन है, पर ठीक है उनका भी इतना मतलब चित्रांकन तो अच्छा ही है, जिन्होंने भी काम किया काम तो अच्छा ही किया, पर आपको टेस्ट पे डिफरेंट मिलेगा, क्योंकि फिर वो पूरे चेहरे उनका बॉडी रेशियो और सब कुछ बदल जाता है। जिन्होंने भी चित्रांकन किया है अच्छा किया है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। इस तरीके का आर्टवर्क है, तो आपके सभी डाउट्स दूर हो जाएंगे इसको, तो आप देख सकते हैं इसकी। और paper quality by by the way आपको यही मिलेगी, यही ऐड मिलने वाले हैं। तो आप अगर सोच रहे होंगे कि आपको कलेक्टर एडिशन में क्या मिलने वाला है, तो देख लीजिए अच्छे से, ये मिलने वाला है आपको। पेपर क्वालिटी वाइज और कुछ भी आपको इसमें निराशा नहीं होगी। हाँ, एक ये एक SERIES जब इसका सेवन्थ पार्ट है सिक्सटी फोर पेजेस का, ब्रह्मांड विस्मरण, इसमें मुझे मिल नहीं रहा आर्टिस्ट का नाम पर ये मुझे अच्छा नहीं लगा कवर काफ़ी, क्योंकि बाकियों के तो DHEERAJ VERMA जी के एपिक कवर है, देखो जैसे कोई पोस्टर रखे हो। फिर देख लीजिए INSPECTOR STEEL और DOGA को देखिए बना हुआ आप इसमें, क्या कलाकारी है। मतलब अभी जो मैंने बिग साइज का सेट अभी अनबॉक्स किया था पुराने टाइम का आर्ट वर्क, उसमें DHEERAJ VERMA जी का अलग ही आर्ट वर्क दिख रहा था, पर इसमें इवोल्यूशन भी दिख रहा है, मतलब इवोल्यूशन फॉर बेटरमेंट। अब देखिए एपिक कवर्स हैं और इतने शानदार कवर है, मिनिमलिस्ट, मतलब यहाँ पे फोकस NAGRAJ भी है, पीछे बैकग्राउंड है, और वो इस तरीके के कवर बनाते हैं तो एकदम से उसमें खिचड़ी जैसा कवर आ गया देखो ये। और प्लस ना आप चेहरे देखो, आप ये देखिए, अब NAGRAJ को देखिए, मैं बता देता हूँ कि आपको नाम नहीं बताता, ये NAGRAJ है, DOGA, DOGA का चेहरा देखिए आप, देखिए। फिर आप देखिए गगन है, TIRANGA है, विनाश दूत है, Super Commando Dhruv, ये विनाश दूत by the way first super जो है RAJ Comics है, डिग है इसमें, BHERIYA है और PARMANU है SHAKTI है। तो अब चेहरे देखिए, मतलब हालांकि ये आर्ट कोई बुरा आर्ट नहीं है, अच्छा आर्ट है एक्सपेरिमेंट वाइज, लेकिन जो पहले इतना एपिक आर्ट दे दिया ना तो थोड़ा ये खटकता आंखों को, मतलब ये कवर इतना अच्छा नहीं है। तो चलें फिर आगे देखते हैं अंदर एंड गेम बाल चेज SERIES का सिक्स पार्ट जो कि 160 पेज का था, काफ़ी बड़े Comics में से एक है, निगेटिव्स और एंड गेम 160 पेज Comics है। तो इसमें हमको मिलता है चित्रांकन डायरेक्टली सुशांत पंडा जी का, और बहुत अच्छा चित्र बनाया हुआ है देखिए आप, और इंकिंग विनोद जी की है। यहाँ देखिए आपको एक चित्र, इसकी चित्र जो काफ़ी अच्छा लगे मुझे, मतलब अलग अलग आर्टिस्ट का मज़ा है SERIES में। देखिए PARMANU, आपको MANU जी की याद आएगी, MANU जी का जो PARMANU दिखते थे उसकी। ये देखिए ये है ना, इसे ओनेडा वाला जो राक्षस था उसकी याद आएगी, काफ़ी अच्छे से बनाया गया इसको। PARMANU देखिए आप, तो ये पंडा जी का चित्रांकन भी अच्छा लगा। तो इन समरी आपको चार पार्ट में DHEERAJ VERMA जी का मिलेगा, फिफ्थ पार्ट में जो है आपको हेमंत जी का चित्रांकन मिलेगा, और सिक्स में पंडा जी का आ, कला निर्देशन है, चित्रांकन मुझे नाम याद नहीं आ रहा, भूल गया मैं। और लास्ट के जो है उनमें सुशांत पंडा जी का चित्रांकन मिलेगा। सुशांत पंडा जी का भी काफ़ी अच्छा लगा मुझे चित्रांकन। तो दिग्गजों का आर्ट वर्क है इसमें और अच्छे चित्र बनाए हैं, ऐसा नहीं कि भाई बहुत ज़्यादा, देखिए काफ़ी अच्छे चित्र है। फाइनल पार्ट की बात करते हैं, ब्रह्मांड संहिता, ये 80 पेजेस का है, तो हम आगे बत्तीस बत्तीस पेज के पाँच Comics हैं, चौंसठ चौंसठ पेज के दो Comics हैं और 80 पेज का ये लास्ट Comics है। इसलिए मैं बोला था कि शुरुआत के फोर पार्ट में स्टोरी का शुरुआत ही होती है, क्योंकि वो दिखने में फोर पार्ट है हाफ SERIES, लेकिन पेज क्वालिटी के हिसाब से, क्वांटिटी के हिसाब से वो कम है। ये ब्रह्मांड संहिता, PARMANU जी चमक चमक सी बना रखी है एनर्जी सी, कलरिंग ज़बरदस्त है, बहुत बढ़िया कलरिंग। तो इस तरीके के चित्रांकन इसमें पंडा जी का ही दिखाई देता हूँ आपको, सुशांत पंडा जी का चित्रांकन है, विनोद जी और JAGDISH जी की इंकिंग है। तो इंकिंग का भी बहुत फ़र्क पड़ता है आर्ट वर्क पर। यहाँ देखिए ये एक सीन मिलेगा आपको जहाँ पर हमको सभी के सभी सुपर हीरोज़ की एक झलक मिल जाएगी। तो सभी सुपर हीरोज़ डिफरेंट अलग जगहों से एक, एक जगह इकट्ठे हो जाते हैं। और देखिए थोड़ा बहुत इसमें धनंजय है तो देवताओं का भी थोड़ा सा रहता है इसमें। आपको विनाश Comics की भी याद आ जाएगी, वो मसीहा और वो दिखाते हैं ना ब्रह्मांड को संभाल रहे हैं, इस तरीके की बातें, तो वो इसमें मज़ा आता है पढ़ने में बड़ा। PARMANU काफ़ी वाइड इसमें रोल दिखा रखा है काफ़ी, और कवर से भी दिख ही रहा होगा। इवन इससे पहले का अगर आप देखोगे ब्रह्मांड विस्मरण, तो PARMANU काफ़ी बड़ा दिखा है, PARMANU का काफ़ी बड़ा रोल है। आपको आयरन मैन की याद आ जाएगी एवेंजर एंड गेम में, या इन्फिनिटी वॉर का जो एंड हुआ था उसमें जो आयरन मैन के साथ कुछ हुआ था वह इसकी याद आएगी आपको थोड़ी थोड़ी इसको पढ़ने पर। इंटरेस्टिंग स्टोरी है। और सबसे बड़ी बात, RAJ Comics से अगर आप जुड़े हैं तो ये एंड हो गई है स्टोरी, आपको कंप्लीट स्टोरी मिलेगी। कलेक्टर एडिशन का फ़ायदा भी है, अभी SANJAY GUPTA जी रिप्रिंट ला रहे हैं या मनोज गुप्ता जी काफ़ी Comics से रिप्रिंट ला रहे हैं, तो उससे देखिए ब्रह्मा जी बना रखे हैं, वाह अच्छा आर्ट है, बहुत सुंदर बना रखा है, ब्रह्मा विष्णु महेश को बहुत सुंदर बनाया है। तो ये है कि SERIES पूरी मिलेगी। और कलेक्टर एडिशन का फ़ायदा ये है कि आप चाह कर भी पार्ट अलग नहीं कर पाते, क्योंकि पेपर बैक में कई बार शॉप्स पे कैसे भी करके SERIES आगे पीछे हो जाती है। तो बेस्ट कलेक्टर एडिशन का फ़ायदा ये मिलता है कि वो पूरी SERIES कंप्लीट होती है। तो इसी के साथ में मैं अपना DETAILED REVIEW एंड करता हूँ। एंड और काफ़ी एवेंजर टाइप की अगर आपको स्टोरीज पसंद है तो आखिरी आपको पसंद आएगी। राजनगर रक्षक भी अलग अलग टाइप की SERIES थी, वो भी काफ़ी अच्छी थी। बाल चरित्र बिल्कुल डिफरेंट है और सारी सारी SERIES अभी SANJAY GUPTA जी लेकर के आ रहे हैं जिनकी मैं बात कर रहा हूँ, या मैं बोलूँगा इस समय की जो SERIES थी वो सारी SANJAY GUPTA जी ला रहे हैं। पर बाल चरित्र के पेपर बैग तो मनोज जी भी ला रहे हैं, और मनोज गुप्ता जी ने, ने जो एक फ़ोटो शेयर किया था उसमें बाल चरित्र के इंडिविजुअल एडिशन भी कलेक्टर एडिशन आ रहे हैं। तो आप खर्चे के लिए तैयार रहिए अगर आपको अलग अलग तरीके के वेरिएंट कलेक्ट करने का शौक है, क्योंकि हालांकि बात इरेलीवेंट है, बाल चरित्र SERIES अभी यहाँ है नहीं। तो बाल चरित्र SERIES जो Super Commando Dhruv की SERIES है उसके सिक्स पार्ट हैं, वो जो है पेपर बैक में SANJAY GUPTA जी लेकर के आए थे। उसके बाद मनोज गुप्ता जी सेम वही साइज़ में लेकर के आए, थोड़ा शाइनी कवर में, उसका ऐड दिख जाएगा यहाँ पे देखता हूँ। और उसके बाद अब ये देखिए उसका लास्ट पार्ट एंड गए। फिर अब SANJAY GUPTA जी की तरफ से बाईस सौ रुपये का इसका कलेक्टर एडिशन आने आ गया है, कुछ सेलर्स के पास में आज शाम को ही आ गया है, वो मैंने ऑर्डर भी किया है बाय the way. तो आप अगर थोड़ा वेट करना चाहते हैं बाल चरित्र को ऑर्डर करने में, अगर ऑर्डर अब तक नहीं किया है तो आप कुछ भी दिन वेट कर लीजिएगा। जो मैंने उमा कार्ड से वो किया है ऑर्डर, मेरी चॉइस मनोज गुप्ता जी के जो Comics हैं उनके लिए मेरी चॉइस होती है हेलो बुक माइन, और उमा कार्ड से मैं ज़्यादातर ऑर्डर कर देता हूँ SANJAY GUPTA जी के Comics जो होते हैं वो। तो वहाँ पे मैंने ऑर्डर किया है बाल चरित्र का जो कलेक्टर एडिशन, देखते कब तक मिलता है, तो उसका भी अनबॉक्सिंग और DETAILED REVIEW आपको जल्दी मिलेगा। तो मिलते हैं तब, धन्यवाद सबके लिए अंत तक बने रहने के लिए।